हेलो फ्रेंड, वेलकम टो माई चैनल, मेरी चैनल में फ्रेंड आपका स्वाधटी फ्रेंड, मेरे बाद जुमी ये जी स्क्रीन चल रही है, वहाँ पे आपको कुछ मुविंग एनिमल्स दिखाए दे रहे होंगे, जो मेरे घर पे मुविंग हो रहे हैं अगर आप चाहों तो यह जो 3D टेकनोलोजी है वह आप भी यूज कर सकते हो, वह भी तोटली फ्री आप भी जो भी इम्यूज को लेखना चाहते हो, इसके अंडर जो आप 3D में देख सकते हो, इसका यूज आप एजुकेशन में भी कर सकते हो, अगर आप साइंस तीचर हो, तो आज क्या जो मेरा वीडियो है वह बीडियो आपके लिए है, इस तरीके के वीडियो आप दिले सकते हो, और आपकी जो teaching process है, उसको बहतरीन कर सकते हो, अगर आप student हो, अगर आप परेंट हो, तो आपके चाहिल को भी इस तरीके से पढ़ा सकते हो, और friend, अगर आपको फोटोग्राफिकर सवक है, तो इस तरीके के वाइल एनिमल के साथ आप फोटोग्राफिय भी ले सकत यह सब किस तरीके से होता है, यह हम हमारे वीडियो में देखेंगे, तो friend, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है, तो इसे like और share जरूर कीजेगा, और अब तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं की है, तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, कि मेरे आगे वाले व इक है युगाल में रिखना है, तो सबसे पहले प्लेश्टोर की एक एप्लिकेशन है, जिसको हमें दाउनलोड करने होगी, प्लेश्टोर पे जाके, हमें लिखना है Google AR, जै सही हम Google AR लिखेंगे, हमारे सामने यह यह अप्लिकेशन आज़े, हमें यह आप्लिकेशन को कर लेना है उसके बारत हमें बैक आजाना है अब हमें Google Chrome पे क्लिक करना है अब हमें यहां पर ताइप करना है 925 Google 3D जैसे हम यहां पर यहांपे टाइप करेंगे हमारे सामने यह वेबसाइट ओपन होगी जिस पर हमें क्लिक करना है यहां पर हमने जो भी ऑब्जक्त दिये गए है उसको हम ख्रीडी व्यू में देख सकते हैं यह जो हमारी नई टेक्नलोजी है जिसको हम ए आर टेक्नलोजी के जिसका मिनिंग है Augmented Reality इसके तो हम कोई भी ऑब्जेक्ट को 3D व्यू में हमारे mobile screen पर डेख सकते हैं और उसका deep view भी कर सकते हैं तो फ्रण अगर हम यहां पर नीखते हैं तो इतने सारे animal के में list भी गई है जिसको हम आप 3D व्यू में देख सकते हैं जिसके बार यहां पर हमें planets दिय गए है American planets दिये गए है objects दिये गए है जिसको आप ख्री व्यू में देख सकते हैं इसके साथ-साथ हमारी जो human body है उसकी जो भी system है उसको भी library यहां पर यहां पर हमारे बोडिक पार्ट दिये गए हैं जो अब आते ही हैं तो उसको भी हम यहां से डीप लर्णिंग कर सकते हैं यहां पर हमें यह जो सारे सेल्स हैं जिसको हम 3D व्यू में देख सकते हैं इसके अलावा यह दो काड़ से और यह सू से इसको भी हम 3D व्यू में देख सकते हैं यहां पर 3D व्यू में नए नए अब्जक्ट भी एड़ होते रहते हैं मतलब अगर हम कुछ ताइम बाट रहते हैं तो इसमें कुछ और भी एरो के आसका है तो फ्रेंड हम यहां पर एक चीज को ओपन करके देखते हैं कि यह हमें किस तरीके का दिखाए देखाते हैं तो फ्रेंड यहां पर मैं आपको बैक्तिरियम उपन करके दिखा रही हूं यहां पर हमें बैक्तिरियम का 3D मॉडल दिया गया है यहां पर मुझे व्यू इन 3D पर क्लिक करना है तो इस तरीके का मुबाइल के अंदर हमें 3D व्यू उसका दिखाए देगा अब मैं इसको यहां पर क्लिक करूँगी तो मेरे घर पे भी यह जो बैक्तिरिया है उसका पूरा एंगल है वो हमें दिखाए देगा तो फ्रेंड इस तरीके से यह जो बैक्तिरिया है वो अब मेरे घर पे भी दिखाए दे रहा है तो friend हम किसी भी object को इस तरीके से deep learning कर सकते हैं हमारे student को भी पढ़ा सकते हैं और हमारे बच्चो को भी पढ़ा सकते हैं और खीडी ली यह जो technology है तो friend अगर हम कह सकते हैं कि हमारे modern learning technology हो सकते हैं तो friend यह technology को आपके teaching process भी जरूर से use करें आपको भी काफी अच्छा आपके student से response मिनेगा अभी अगर हम conditional learning कर रहे हैं learning from the home कर रहे हैं तो इसमें भी यह जो टेक्निक है वो बच्चे को पढ़ाने में काफी useful हो सकते हैं और friend जैसे मैंने पहली पताया अगर आपको एनिमल के साथ फोटोग्राफी करनी है विडियो करना है तो यह जो टेक्नोलोजी है वो इसमें भी useful वो सकते हैं तो friend अगर आपको मेरे विडियो पसंद आया है तो ज़िए लाइक और ज़िरूर कीजिएगा और मैं इसी तरीके से नही नही आईडिया साथे लिए देके आप So keep watching my channel Thank you very much